गमगीन हुर्दे के साथ अश्रुपुन नेत्र के साथ आज पूरा देश इन वीर जवानों को सलाम कर रहा है। हमारे देश के वीर हैं ये जिने आज हम सब सादर नमन कर रहे हैं और देश वासियों के इस दुख्म के साथ जुड़ रहे हैं खुद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो पालम एरपोर्ट पहुंचे हैं इस वक्त हमारे इन देश के वीर सपूतों को शधांजली अर्पित करने के लिए देश के लिए एक अपूर्णियक्षती है ये जब हमारे देश के प्रथम चीफ आफ डिफेंस स्टाफ उनकी इस तरह असाम एक मृत्य हुई और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त पुषपांजली के जर्ये इन वीर सपूतों को शधांजली अर्पित करते हुए प्रधान मंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजनात सिंग्ग और ये श्रधान्जली प्रधानमंत्री की ओर से नहीं बलकि पूरे देश की ओर से प्रधानमंत्री अपने इन वीरसपूतों को देश के इन बलिदानियों को अरपित कर रहे हैं इन शूर्वीरों को विनम्र श्रधान्जली दे रहा है देश प्रधारमंति नरेंद्र मोधी देशवासियों की ओर से इन राश्ट्रनायक बलिदानियों को विनम्र श्रधान्जली दे रहे हैं चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ श्रिब बिपन रावत और उनकी पत्नी सहित सेन अधिकारियों का निधन अत्यांत दुखत और राश्ट्र के लिए अपूर्णियक शती है प्रधान मन्त्री नरेंद्र मोदी, जनरल बिपन रावत को पुष्पान्जली अर्पित करते हैं, शधान्जली अर्पित करते हूए और अब उनकी पतने मधुलिका रावची को भी पुश्प अर्पित करते हुए शधान जली देते हुए और अब ब्रिगेज एलेस लेदर को भी शधान जली देते हुए पिधान मंत्री इस दुरघटा में CDS के साथ अन्य बारा लोग हैं चों शहीत हुए हैं इनमेड जन्रल बिपिन रावत उनके पतनी के अलावा ब्रिगेडिर एलेस लिटर Lieutenant Colonel Harjinder Singh, Wing Commander P.S. Johan, Squadron Leader K.S. Singh, Naik Gursevak Singh, Naik Jitendra Kumar, Lance Naik Vivek Kumar, Lance Naik Sai Teja, Junior Warrant Officer Das, Junior Warrant Officer A. Pradeep, और Havaldar Satpal. इन सभी को विधान मंत्री नरेंद्र मोधी पूरे देश की ओर से विनम्र शर्धान्चली दे रहे हैं. ये शूरवीर हैं, ये वीर सपूत हैं, जिनोंने देशभक्ति का जजबा अपने जीवन में प्रकट किया, जिनोंने इस जजबे को जिया और इसी जजबे के लिए कुर्बान हो गए. देश के लिए अपनी जान बलिदान कर दी, और आज तिरंगे में लिप्टा इनका पार्थिव शरीर, देशवासियों के आँखों में अश्रु तो ला रहा है, लेकिन साथ ही ये संदेश आत्मसाथ करने का भी आहवान कर रहा है कि देश भक्ति के लिए जियो, देश के ल प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, देशवासियों के ओर से इन सभी को नमन कर रहे हैं, शधान जले अरपेत कर रहे हैं। देश के लिए एक भावुक्षण है जब एक साथ अपने इतने वीरसपूतों को देश ने खोया, ऐसे में इनके परिवारजन, इन का दुख साचा करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी। मौन शब्द बड़े संदेश देते हैं। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त इन ही परिजनों के पती देशवासियों की कृतग्यता प्रदर्शित करते हुए। देश के लिए इन वीरसपूतों का बलिदान, इन परिवारजन का भी बलिदान बहुत बड़ा है। इन्होंने अपने परिवार के जन को खोया, लेकिन इन सबकी आँखों में नमी के साथ एक गौरव भी है, एक गर्व का एहसास भी है। और इन सबके प्रती आज देश की ओर से कृतग्यता और पित कर रहे हैं। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी। आज एक अफसर जब पुरा देश इने सलाम कर रहा है, एक अफसर जब इन वीर बलिदानियों को पुरा देश इनके प्रती कृतग्यता महसूस कर रहा है, पुरा देश इनके बलिदान को समझते हुए, इनसे देश भक्ति का सबक सीख रहा है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी संपून देश की ओर से इन्हें शद्धांजले अर्पित की है इनके परिवार्जन के प्रतिक्र तग्यता अर्पित की है क्योंकि इनका बलिदान देश के लिए गया है ये देश भक्ति का जो सबक सबको सिखा रहे हैं, आज हमें उसे आत्म साथ करना चाहिए। करना चाहिए।